नमस्कार दोस्तों, हमारे online tuition adda चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस क्लास में आपको स्वर वर्ण और व्यंजन वर्ण दोनों को बहुत ही अच्छा तरीका से पढ़ाने वाले हैं, क्योंकि आज से मैं यह एक नया सीरीज शुरू किया हूँ जिसमें आपको इंग्लिश पढ़ना और लिखना दोनों सिखाऊंगा। तो इस सीरीज का यह पहला क्लास है। इस क्लास को शुरू से लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि यह बेसिक चीज़ है। इसके बिना आप इंग्लिश को नहीं पढ़ सकते हैं, नहीं लिख सकते हैं, क्योंकि इंग्लिश पढ़ने और लिखने के लिए आपको स्वर वर्ण और व्यंजन वर्ण का जानकारी होना बहुत ही ज़रूरी है, जो सिंपल तरीका से इस क्लास में आपको मैं इसको बताऊंगा। देखिए, जैसे कि आप पहले से पढ़ते आ रहे हैं कि जो स्वर वर्ण होता है वह ऐसे जनरली ग्यारह बोला जाता है, लेकिन कहीं-कहीं आपको बारह भी मिलता है, कहीं तेरह भी मिलता है। तो एक्चुअल में अ से लेकर औ तक ऐसे ग्रामेटिकली आपको मिलेगा, जिसका संख्या यहाँ पे आप देखिएगा तो ग्यारह है, ठीक है, जिसका संख्या ग्यारह है, लेकिन अ से लेकर अह तक जब देखिएगा तो इसका संख्या तेरह है। तो यहाँ पे हम लोग तेरह स्वर वर्ण को हम लोग पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम लोग ये समझते हैं कि यह जो स्वर वर्ण है इसका यूज क्या होता है। आगे जब हम बोले हैं कि आप जब इंग्लिश पढ़ना लिखना शुरू कीजिएगा तो उसमें इसका यूज पड़ता है, तो इसका यूज कहाँ मिलेगा ये चीज़ थोड़ा सा हम लोग जान लेते हैं। जैसे किसी लड़की का ही नाम है अगर कोमल, मान लीजिए कि कोमल नाम है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक एक अक्षर के साथ मात्रा लगा हुआ है। वो क्या चीज़ का मात्रा लगा है? इसी स्वर वर्ण का मात्रा लगा है, जो ये स्वर वर्ण है इसी का मात्रा लगा है। दूसरा इसमें और क्या यूज हुआ है, व्यंजन वर्ण, जैसे क, म और यहाँ पे ल, ये तीनों क्या है, व्यंजन वर्ण है, जो यहाँ पे हम नीचे इसको बहुत ही अच्छा तरीका से यहाँ पे पढ़ाए हैं, टोटल व्यंजन वर्ण को भी। तो देखिए ये बहुत ज़रूरी है स्वर वर्ण और व्यंजन वर्ण। हम लोग इस क्लास में इसको केवल सिंपल तरीका से रीडिंग करेंगे और जहाँ जहाँ समझने वाला चीज़ होगा वहाँ पे समझते चलेंगे। जस्ट इसके अगले क्लास में, इसके जो सेकेंड क्लास होगा क्लास टू, उसमें स्वर वर्ण को पूरे मात्रा के साथ बहुत ही अच्छा तरीके से उसको समझाएंगे, क्योंकि इससे भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट इसके बाद वाला क्लास है। तो दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए, अगर आप मेरे चैनल पर नए होंगे तो आपके दाएं साइड में लाल रंग से सब्सक्राइब लिखा हुआ दिखेगा, उसको दाब दीजिएगा तो काला हो जाएगा, यानी सब्सक्राइब हो जाएगा। अगर आप सब्सक्राइब कर लिए होंगे तो ऑलरेडी काला दिख रहा होगा। तो आइए बिना देरी किए हुए हम लोग इसको पढ़ते हैं। तो इस क्लास में हम लोग इसको पढ़ कर देखेंगे। जैसे ए से अ, यानी अ का इंग्लिश क्या होता है, ए होता है। आ का इंग्लिश जो होता है डबल ए होता है, ठीक है।
छोटी ई का English आई होता है, बड़ी ई का English जो होता है डबल ई या आई दोनों होता है। इसका यूज आपको आगे मिलेगा कि आई क्यों होता है, जब डबल ई होता है तो आई भी होता है। जब शब्दों पे इसको समझाएंगे तो वहाँ पे क्लियर हो जाएगा। यहाँ पे इसको आपको याद करना पड़ेगा, इसलिए हम इसको एक बार समझा दे रहे हैं, इसको आप याद कर लीजिएगा। अगर आपको याद होगा तो बहुत अच्छा, इसको रिवीजन कर लीजिए। देखिए छोटा ऊ का जो होता है यू होता है और बड़ा ऊ का डबल ओ होता है। और एक और चीज़, डबल ओ तो होता ही है, कहीं कहीं बड़ी ऊ का जहाँ पे मात्रा लगा रहता है वहाँ पे English you भी लिखा जाता है। जब वही शब्द जब हम समझाएंगे तो उसमें क्लियर हो जाएगा। री का आर आई होता है, ए का ए भी होता है और ई भी होता है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, आगे जब शब्द मिलेगा वहाँ पे क्लियर होगा। देखिए आई का जो होता है ए आई होता है, ओ का तो ओ ही होता है और औ का ए यू होता है, अन का ए एन होता है और अह का ए एच होता है। इसको हम लोग एक बार पढ़ कर देख लेते हैं। ए से अ, डबल ए से आ, आई से छोटी ई, डबल ई या आई से बड़ी ई, यू से छोटा ऊ, डबल ओ से बड़ा ऊ, आर आई से री, ई से ए, ए आई से ऐ, ओ से ओ, ए यू से औ, ए एन से अन, ए एच से अह। अब इसके बाद हम लोग व्यंजन वर्ण को पढ़ेंगे। ये देखिए जो व्यंजन वर्ण है, ये यहाँ पे देखिए जो व्यंजन वर्ण है यह एक वर्ग के रूप में होता है। कैसे? क से लेकर अंग तक होता है, इसको हम लोग क वर्ग बोलते हैं। यानी कहा जा सकता है इसको कि प्रत्येक वर्ग में पांच होता है, पांच वर्ण होता है। क वर्ग में भी पांच है, च वर्ग में भी है, ट वर्ग, त वर्ग, सभी वर्ग में पांच होता है, यर लव को छोड़कर, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग इसको पढ़कर देखते हैं। के से क, देखिए यहाँ पे एक और चीज़ समझने वाला है कि हम लोग जो के से क बोल रहे हैं ये ऐसे पढ़ने के लिए है, ठीक ना, याद करने के लिए है। लेकिन एक्चुअल जो होता है, यहाँ पे जो क लिखा है इसका English जो होगा के ए होगा, ठीक है, के ए होगा, सब में ए लगेगा तब जाकर शुद्ध रूप से इसका English होगा। तो यहाँ पे केवल याद करने के लिए सब में ए नहीं लगाए हैं, आप इतना ही जानिए कि क का के होता है, ख का के एच होता है। जो अगला क्लास इसका हम सेकेंड पार्ट कराएंगे उसमें ये सब चीज़ क्लियर हो जाएगा।
जी से ग, जी एच से घ, एन जी से अंग। देखिए बहुत सारे दोस्तों का रोज़ कमेंट आ रहा था कि सर मुझे English बिल्कुल नहीं आता है, Zero से English पढ़ाइए सर, साफ शुरुआत से पढ़ाइए। तो इसी के लिए मैं इसको शुरू किया हूँ कि आपको बिल्कुल Zero level से एक मैं सीरीज के माध्यम से आपको English पढ़ना और लिखना दोनों सिखाएंगे। अब यहाँ पे हम लोग च छ जगह देखते हैं। सी एच से च, सी डबल एच से छ, जे से ज, जे एच से झ, वाई एन से य। कहीं कहीं केवल एन भी लिखा रहता है, ठीक ना, एन भी लिखा रहता है य का। अब ट ठ ड का हम लोग देखेंगे। देखिए ट ठ ड ड यानी ट वर्ग का और त वर्ग का दोनों का English सेम होता है, थोड़ा भी अंतर नहीं होता है। तो किसी एक को अगर आप याद कर लेते हैं तो दूसरे, दूसरा जो है क्लियर हो जाएगा। देखिए टी से, टी से ट, टी एच से ठ, डी से ड, डी एच से ढ, एन से अण। यहाँ देखिए तथ द का भी सेम है। टी से त, टी एच से थ, डी से द, डी एच से ध, एन से न। अब देखेंगे हम लोग प फ व का यानी प वर्ग का English देखेंगे। पी से प, पी एच से फ, बी से ब, बी एच से भ, एम से म। अब हम लोग देखेंगे य र ल व का, ठीक है। यहाँ य र ल व जो आप देख रहे हैं इसमें य से लेकर, य से लेकर और ह तक याद करना है। इसमें जो चार संयुक्त अक्षर होता है उसको भी मैं इसी क्लास में पढ़ाऊंगा। इसको video को बिना स्किप किए हुए लास्ट तक देखिए। वाई से य, आर से र, एल से ल, भी या डब्लू से व, एस एच से तालव्य श, एस एच से मूर्धन्य श, एस देखिए यहाँ पे मूर्धन्य स के बाद ये स थोड़ा सा गलती टाइपिंग हो गया है। ये जो दंत स है इसका केवल एस होता है और एच से जो होता है ये ह होता है, ठीक है। थोड़ा टाइपिंग करने में गलती हो गया, यहाँ पे गलत टाइपिंग हो गया है। तो आइए अब हम लोग इसके बाद संयुक्त अक्षर को देखते हैं। देखिए संयुक्त अक्षर जो होता है वो चार होता है, छ, त्र, ज्ञ और स्र। सब पहले ये समझना है कि संयुक्त अक्षर होता क्या है। देखिए जब दो अक्षर मिलकर एक नए अक्षर का निर्माण करते हैं तो उसको हम लोग बोलते हैं संयुक्त अक्षर, ठीक है। यहाँ पे जो ये छ देख रहे हैं, ये छ, ये अकेले ये कोई अक्षर नहीं है, ये इसका English से आप क्लियर कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे English के एस एच लिखा है, कहने का मतलब है क भी होगा इसमें और कौन सा स है, यहाँ पे ये स होगा, पेटकट्टा स जो हम लोग बोलते हैं। तो ये दोनों मिलकर संयुक्त अक्षर का ये छ बोला है।
छ बोला जाता है। देखिए जब आप अक्षर लिखते हैं, यहाँ पे अक्षर लिखा गया है, तो अक्षर का जब उच्चारण कीजिएगा ना तो देखिए अ के बाद क का उच्चारण हो रहा है, उसके बाद छ का उच्चारण इस प्रकार से हो रहा है कि नहीं पूर्ण रूप से छ है नहीं श है, वो वही मूर्धन्य श जो हम लोग बोलते हैं वही है अक्षर। ऐसे हम लोग बोलते हैं अक्षर नहीं बोलते, अक्षर, अक्षर, ठीक है। त्र का देखिए टी आर से त्र, यानी त और र, त और र मिलकर ये त्र बना है, इसलिए त का टी है और र का आर है। उसके बाद यहाँ ज्ञ का देख सकते हैं जी वाई, तो ज्ञ क्या चीज़ से मिलकर बना है, आधा ग और य से मिलकर बना है, इसलिए ग का जी है और य का वाई है। और श्र का आप देख सकते हैं एस एच यानी तालव्य श और ये पदेन र, पदेन र का मात्रा हम पढ़ाए हैं, प्ले लिस्ट से आप जाकर देख सकते हैं, ये मिलकर श्र बना है, ठीक है। तो दोस्तों अगले क्लास का आप इंतजार कीजिए, इससे भी इम्पोर्टेंट होने वाला है। अभी भी अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा के ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा। और आज का क्लास कैसा लगा, चलिए तो आज का क्लास यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं अगले क्लास में। जय हिंद।